ग्वालियर गोले के मंदिर पर बनी अस्थायी गौशाला की व्यवस्था सुधार के लिए प्रयासरत राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित मां गायत्री गौरक्षा संगठन प्रमुख संतोष चौहान गौशाला पहुंचे और वहां बजरंग भक्त मंडल द्वारा भूखी गायों के लिए हरा चारा डालने वाले सेवा कार्य में हिस्सा लिया। और बता दें कि पिछले 3 वर्षों से निरंतर बजरंग भक्त मंडल ग्वालियर द्वारा आपसी सहयोग से हरा चारा खरीद कर गायों को खिलाने की सराहनीय सेवा की जा रही है। संतोष चौहान ने बताया कि गौशाला में लगभग 2000 गौवंशों की संख्या होगी। नगर निगम ग्वालियर प्रशासन द्वारा यहां गौवंशों के लिए चारे पानी रखरखाव की व्यवस्था तो चल रही है, लेकिन गौवंशों की संख्या के हिसाब से चारे पानी रखरखाव, सर्दी से बचाव के पर्याप्त इंतजाम नहीं है। प्रशासन को गौवंश सुरक्षा का ध्यान रखते हुए आवश्यक इंतजाम करवाने चाहिए। साथ ही संतोष चौहान ने कहा कि समाज के लोगों को गौ सेवा के लिए प्रेरित करने और गौशाला में गौवंशों के लिए चारे पानी रखरखाव के प्रशासनिक स्तर पर समुचित प्रबंध किए जाने के लिए नगर के गौ सेवकों के सहयोग से अभियान चलाया जाएगा।
क्या नाम है आपका?
मैं आशीष मंगल, अध्यक्ष बजरंग भक्त मंडल।
ये आपके भक्त मंडल द्वारा गायों को हरा चारा डालने की सेवा यहाँ ग्वालियर गोले के मंदिर अस्थायी गौशाला में की जाती है। तो ये कितने समय से चल रहा है आपका सेवा का कार्य?
करीब 3-3.5 वर्ष हमको हो गया है यहाँ सेवा करते हुए।
तो ये कितने लोग हैं आपके सहयोगी इस सेवा में?
हैं करीब 40-50 लोग हैं हम।
तो हर रविवार को डालते हैं आप?
हाँ, हर रविवार को।
और यहाँ जो देखने में आ रहा है कि जितनी संख्या में गाय हैं उतनी संख्या के हिसाब से गायों के रखरखाव, चारे पानी के समुचित प्रबंध नहीं है, व्यवस्थाएं ठीक सी नहीं है जो होना चाहिए। तो आप इस विषय पर प्रशासन से, सरकार से क्या कहना चाहते हैं?
नहीं, जो चारे की व्यवस्था है वो सूखे चारे की व्यवस्था है, हरे चारे की उतनी पर्याप्त व्यवस्था यहाँ पर नहीं है। बाकी सर्दियों से बचाव के लिए यहाँ पर पर्याप्त व्यवस्था नहीं है। बरसात के मौसम में यहाँ पूरी गौशाला में दलदल जैसी स्थिति बन जाती है, पानी निकास की कोई व्यवस्था नहीं है। हम शासन से बस यही निवेदन करना चाहते हैं कि यहाँ पर सर्दियों के मौसम को देखते हुए गायों के लिए सर्दियों की संपूर्ण व्यवस्था हो और बरसात के मौसम में पानी की निकासी की व्यवस्था हो, जिससे गौशाला दलदल की स्थिति से ना गुजरे।
आपने इन समस्याओं को लेके पूर्व में प्रशासन के अधिकारियों तक अपनी बात पहुंचाई?
हाँ, हमने पूर्व में पार्षद से लेके माननीय श्रीमान ज्योतिरादित्य सिंधिया जी तक हमने ज्ञापन दिया, पशुपालन मंत्री जी को ज्ञापन दिया, सभी को ज्ञापन दे चुके हैं हम, लेकिन फिलहाल तो कोई निराकरण हुआ नहीं है।
ग्वालियर गोले के मंदिर पर बनी नगर निगम की अस्थायी गौशाला में आज गायों को हरा चारा खिलाने के सेवा कार्य में सम्मिलित हुआ।
गायों को हरा चारा खिलाने की सेवा नगर के बजरंग भक्त मंडल गौसेवकों द्वारा पिछले 3 वर्षों से निरंतर जारी है। गौशाला में प्रशासनिक स्तर पर गायों के रखरखाव, चारे पानी के समुचित प्रबंध नहीं है, सर्दी से बचाव के इंतजाम नहीं है। गायों के समुचित प्रबंध के लिए लोगों को गौसेवा के प्रति जागृत करने के लिए ग्वालियर नगर में अभियान चलाया जाएगा। गौ माता को राष्ट्रीय पशु घोषित करने की मांग को लेकर धरना भी दिया जाएगा।
श्याम सुंदर उपाध्याय की रिपोर्ट।